उसके बाद फिर विजय तिलक लगाएंगे।
अच्छा, तो विजय विजय शर्मा जीत रहे हैं मतलब?
अकबर भाई जीत रहे हैं।
अच्छा।
जी।
जब जब इमन ला हार के डर सताथे ना तो ईवीएम डहार दोष देते।
हम्म।
उत्साह है हमको, हम पाँच साल विपक्ष में रहे, बहुत दुख तकलीफ।
हम्म। हम्म तो काटे नहीं कट रहे हैं वो पल।
काटे नहीं कट रहे हैं, भुलाए नहीं भूल रहे हैं।
हाँ। नमस्कार, मैं हूं वेदांत और आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा डिजिटल चैनल chhattisgarh Tak। और आज हम हैं कवर्धा विधानसभा में। यूं तो कवर्धा विधानसभा का चुनाव पहले चरण में ही यानी कि सात तारीख को हो गया था और लगभग आज 21 दिन भी हो गए हैं, लेकिन जो प्रत्याशियों का जो भविष्य मतदाताओं ने सुरक्षित किया है वो अभी आप देख सकते हैं कि यहीं पीछे स्ट्रांग रूम है, वहां पर सुरक्षित रखा गया है। बीएसएफ के जवान तैनात हैं और तीन तारीख की प्रतीक्षा में सारे प्रत्याशियों की नींद उड़ी हुई है और उनके तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो 24 घंटे निगरानी में अपने अपनी पार्टी के नेताओं का जो मत पत्र है या कहें कि उनका जो भविष्य तय किया गया है मतदाता उसमें पेटी में, उसकी निगरानी के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो देख सकते हैं कि तमाम कार्यकर्ता हैं, चाहे वो बीजेपी के हों या कांग्रेस के हो, कांग्रेसी कार्यकर्ता भी हैं। आप लोग कितने बजे से ड्यूटी पर रहते हैं, क्या नाम है आपका?
जी, चौबीस घंटा हम लोग रहते हैं। मैं, मेरा नाम वीरेंद्र जांगड़े है।
हम्म तो क्या डर है जो जिसलिए आप लोग यहाँ रहते हैं?
जी। डर आप लोग देख रहे होंगे आपके मीडिया के माध्यम से भी कि एमपी में क्या घटना घटा है और इसलिए हम लोग लगातार यहाँ रुके हुए हैं।
तो एमपी में जो वर्तमान घटना घटी है, कहा जा रहा है कि कलेक्टर ने ही बैलेट को खुलवा दिया था, ऐसा कुछ घटना, तो उससे ज़्यादा जागृत हो गए हैं आप लोग?
जागृत होने की आवश्यकता है, क्योंकि इस टाइप का अगर घटना वहाँ घट सकता है तो यहाँ घटने में कोई समय नहीं लगेगा, क्योंकि लगा हुआ सीमा है।
हम्म आप कांग्रेस पार्टी से हैं?
जी, कांग्रेस पार्टी से।
तो कांग्रेस पार्टी में एक और डर सता कर चल रहा है इस बार, जो है ऑपरेशन लोटस, उसके बारे में क्या सोचते हैं आप?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है कि माननीय मुख्यमंत्री जी बोल चुके हैं कि पचा अब की बार पचहत्तर पार, और वो होगा ही।
हम्म
ये इस विश्वास को लेकर के हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं।
तो दोनों विधानसभाओं के प्रतिनिधि हैं आप?
जी नहीं, दो, पंडरिया के भी है, कवर्धा के भी है, दोनों दो,
दोनों विधानसभाओं की तरफ से आप लोग अपने बारी बारी करते होंगे, चौबीस घंटे में से कैसे करते हैं?
नहीं, वहाँ के भी हैं, हम लोग भी हैं, दोनों मिलके हैं।
हम्म दोनों मिलकर दोनों मिलकर बारी बारी सुरक्षा करते हैं।
जी
तो दिन रात यहीं पर आप लोग डटे रहते हैं?
जी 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 दो तारीख, तीन तारीख तक रहेंगे अपन।
हम्म कब तक रहेंगे? उसके बाद?
उसके बाद फिर विजय तिलक लगाएंगे।
अच्छा, तो विजय विजय शर्मा जीत रहे हैं मतलब?
अकबर भाई जीत रहे हैं।
अच्छा, अकबर भाई जो आपके प्रतिनिधि हैं, जो जिनके आप प्रतिनिधि हैं कहें, वो जीत रहे हैं?
जी। जी, अकबर भाई जीत रहे हैं।
कितने, कैसा रहेगा जीत का?
माननीय मंत्री जी शुरू से बोल चुके हैं कि एक तरफा जीत होगी और आप तीन तारीख को आपके लिए भी मिठाई मैं भिजवाऊंगा।
हम्म हम्म हम्म
एक तरफा जीत हम लोग कांग्रेस पार्टी करेगी।
तरफा जीत के दावे हैं, लेकिन भरोसा नहीं है अभी भी सरकार के ऊपर, जो वर्तमान जो चुनाव आयोग है उनके ऊपर, इसीलिए शायद आप लोग बैठे हैं। बीजेपी के भी कुछ कार्यकर्ता हैं, आप भी दिन रात यहाँ पर बैठे रहते हैं, आपके बारे में जानना चाहते हैं कि क्या डर है आप लोगों को?
डर कोई प्रकार के डर नहीं है।
उत्साहपूर्वक हमन ह यहाँ हवन, हमला पूर्ण रूप से हम आश्वासन के हमार प्रत्याशी, भाजपा के प्रत्याशी दोनों विधानसभा के श्रीमती भावना बोहरा जी और श्री विजय शर्मा जी दोनों अच्छा खासा लीड के साथ चुनाव जीता थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक चा एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ हमारे कांग्रेस के भाई मन हा कि जब जब इमन ला हार के डर सताथे ना तो ई भी एम ढार दोष देथे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमन उत्साहपूर्वक हवन, वो मन थोड़ा शंका में है।
हम्म। उन लोग संतम शंका में हैं और आप लोग उत्साह के साथ यहाँ बैठे हुए हैं।
जी जी जी।
तो उत्साह है तो यहाँ बैठने की क्या जरूरत है?
उत्साह है हमको, हम पाँच साल विपक्ष में रहे, बहुत दुख तकलीफ काटे नहीं कट रहे हैं, भुलाए नहीं भूल रहे हैं, इसलिए हम उत्साहपूर्वक हैं।
हम्म। हम्म। तो कांटे नहीं कट रहे हैं वो पल। हाँ।
हमारे दोनों विधानसभा अच्छा खासे मत से जीत रहे हैं हम।
तो नतीजों के बारे में क्या उम्मीद है? हम्म। तो क्या विशेष होगा उस दिन, क्या है, किस लिए आप भी लगातार अपने साथियों के साथ यहाँ बैठ रहे हैं?
यहाँ पर लगातार ड्यूटी दिया जा रहा है, भाजपा हो या चाहे कांग्रेस हो, और ऐसा डर किसी बात की नहीं है, लेकिन बात थोड़ी सतर्कता की होती है, बस सतर्क रहने के लिए, ताकि कोई वाद विवाद की स्थिति ना हो।
हम्म। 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 हम्म।
क्या है, जब यहाँ लोग दोनों पार्टी के लोग हैं तो वाद विवाद की स्थिति निर्मित नहीं होती है। कई गाड़ी आती जाती है शासन प्रशासन की भी, तो इसमें ऐसा ना हो कि गाड़ी घुस गई, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, इसलिए सतर्कता के लिए यहाँ पे बैठे हुए हैं हम लोग।
अच्छा, एक और बात बताइए, भाजपा की स्थिति कैसी है इस बार प्रदेश में और यहाँ विधानसभा में?
अरे भैया, भाजपा की स्थिति प्रदेश में जोरदार है। और साथ में मैं कवर्धा की बात बताऊं आपको यहाँ की, तो यहाँ पर तो चुनाव जनता ने लड़ा है ना, तो उस पर जीत हार की बात ही नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जनता कभी हारती नहीं, जनता हमेशा जीतती है।
हम्म।
तो इस बार चुनाव जनता लड़ी है भाजपा के, भाजपा की तरफ से विजय शर्मा का चेहरा बनकर, तो निश्चित तो जीत तो निश्चित है हमारी, और एकदम एकदम उसे कोई संदेह नहीं है, कोई बिल्कुल संदेह नहीं है।
हम्म। एकदम आश्वस्त हैं, और प्रदेश में
प्रदेश में भाजपा की सरकार बन रही है, बन रही है बिल्कुल, उसमें भी कोई संदेह नहीं है।
बन रही है, मुख्यमंत्री बनते हुए किसे देखना चाहते हैं?
अब संगठन है, संगठन तय करेगी, अब चाहे जिसको भी मुख्यमंत्री बनाए, लेकिन भाजपा के ही मुख्यमंत्री बनेगा, या हम आश्वस्त हैं इसके लिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो आश्वस्त हैं आप।
हाँ।
आप कितने आश्वस्त हैं प्रदेश को लेकर, क्योंकि आप प्रदेश स्तर के भी सचिव हैं युवा मोर्चा के, युवा कांग्रेस के ना, तो प्रदेश स्तर पर क्या मामला है?
जी, माननीय मुख्यमंत्री जी बोल चुके हैं कि अब की बार पचहत्तर पार, तो निश्चित पचहत्तर पार होगा ही। और मैं बताना चाहूँगा कि जिस प्रकार का भारतीय जनता पार्टी का यहाँ डर भय उनके कार्यकर्ताओं को छाया हुआ है, और आपने देखा होगा कि तमाम चुनाव के चलते इन लोगों ने विवाद लाने की स्थिति बनाया और वो कारगर कारगर नहीं है।
हम्म। हम्म।
जनता जिनके ऊपर भरोसा करेगा वो मेरे को लगता है विकास के ऊपर भरोसा करेगा। यहाँ के जो कार्य शैली जो हुआ है, कवर्धा में जितना विकास हुआ उसके ऊपर भरोसा होगा।
हम्म।
हमने विकास पर चुनाव लड़ना है, लड़ा है, हमने घोषणा पत्र पर चुनाव लड़ना है और निश्चित ही मोहम्मद अकबर यहाँ से एक तरफा जीत करेंगे।
और प्रदेश में?
प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बन रही है, अब की बार पचहत्तर पार।
हम्म। हम्म। तो देख सकते हैं कि दोनों पार्टी के समर्थक हैं और दोनों का दावा है और दोनों जनता को ही मान रहे हैं कि जनता उन्हें जिता रही है। हालांकि ये अब ज़्यादा दिन नहीं है, 21 दिन के समय बीत गया है, बस कुछ ही दिन और उसके बाद 3 तारीख को सुबह से यहीं पर इसी परिसर में गणना होनी है और हो सकता है दोपहर बाद तक रिकॉर्ड आ जाएगा। एक और भाई साहब हैं, उनसे भी जानना चाहते हैं, आपसे जानना चाहते हैं, आप भी दिन रात लगे हुए हैं यहाँ पर सेवा में।
इसका भय इस बात का है, जो नगर पालिका है वो संलिप्त है शासन से, और जिसका शासन प्रशासन था, इसलिए हम लोग यहाँ बैठे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो नगर पालिका से है वो कई प्रकार का गाड़ी वगैरह संचालित हो रहा है।
कैसे हो रहा है, मतलब क्या भय है बताइए।
मतलब कई प्रकार के नगर पालिका का फोर्स आते हैं, जैसे कि वहाँ जाली लगाने के लिए भी कुछ दिन पहले आए थे, तो उसका निगरानी इसलिए हमें करना पड़ता है क्योंकि वहाँ नगर पालिका में कहीं कहीं इनका आका बैठा हुआ है, इसका डर भय है, हम स्वीकार कर रहे हैं, इसलिए बैठ रहे हैं,
हम्म। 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 कुछ अप्रिय घटना ना हो जाए या कुछ गलत ना हो जाए,
ना हो जाए, क्योंकि घर का जो बुजुर्ग रहता है ना, वो अपने घर के बाहर में बैठ करके अपने घर को सुरक्षित घर के बुजुर्ग ही बना सकते हैं, इसलिए कार्यकर्ता के रूप में हम यहाँ बैठे हुए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जी।
तो देख सकते हैं कि भय भी है मन में, क्योंकि सरकार कांग्रेसी रही है और इन बीजेपी वालों का दावा है कि इस बार बीजेपी के जो विजय शर्मा है वो जीत रहे हैं, वहीं कांग्रेसी कह रहे हैं कि इस बार हम जो पिछली बार का अंतर था लगभग उतना ही अंतर से या उससे भी ज़्यादा अंतर से जीत इस बार होगी। अब मैं फिर से कह रहा हूँ कि ज़्यादा दिन नहीं है, 3 तारीख को सुबह से यहीं पर गणना होनी है और गणना के बाद जो रिजल्ट आएगा उसका इंतजार हम सबको है। कवर्धा से chhattisgarh tak के लिए वेदांत शर्मा।